सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नई वीडियो में। चाहे आप मैट्रिक के result का इंतज़ार कर रहे हो या फिर आप जो है इंटर के result का इंतज़ार कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल है। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे 5 ऐसी वेबसाइट्स के बारे में जहां पर आप जाकर अपना result बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हो। तो वो 5 वेबसाइट, यानी अगर कहा जाए तो टॉप 5 वेबसाइट के बारे में हम बात करेंगे जहां से result चेक किया जाता है। आप मान के चलिए कि result जारी हो जाएगा तो आप result कैसे चेक करोगे, उसकी जानकारी आपके पास होना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं 5 वेबसाइट के बारे में जानेंगे जिसकी मदद से आप अपना result चेक कर पाओगे। ये जो 5 वेबसाइट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, चाहे वो इंटर के स्टूडेंट हो या फिर मैट्रिक वाले स्टूडेंट हो, सभी लोग अपना result इन्हीं 5 वेबसाइट्स के माध्यम से चेक कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि थर्ड पार्टी वेबसाइट्स वाले भी आपको अगर लिंक देंगे तो आपको इसी लिंक पे जाना होगा। तो इसीलिए बेहतर है कि हम ऑफिशियल लिंक पर जाएं, और यही है ऑफिशियल लिंक जिसके माध्यम से आप अपना result चेक कर पाओगे बहुत ही आसानी से, बिल्कुल सरल जो है तरीका से अपना result यहाँ आप चेक कर पाओगे। ठीक है, देखिए अभी आनंद किशोर ने ये बात जो है तय नहीं किया है कि result कब जारी होगा, लेकिन एक संभावना जताया जा रहा है कि इंटर का जो result है वो मार्च के जो है अंतिम सप्ताह में आ सकता है और जो मैट्रिक का result है वो अप्रैल के पहले सप्ताह में रिलीज किया जा सकता है। इससे पहले भी हो सकता है, लेकिन जो है ये बिल्कुल श्योर है कि मैट्रिक वालों का जो result है वो अप्रैल के पहले सप्ताह में रिलीज़ कर दिया जाएगा, क्योंकि सभी काम पूरे हो चुके हैं और अभी जो है काम चल रहा है टॉपर्स वेरिफिकेशन का, वो काम भी पूरा हो चुका होगा। तो जैसे ही टॉपर्स का वेरिफिकेशन पूरा होगा, टॉपर लिस्ट जैसे ही तैयार हो जाएगा, उसके बाद ये घोषणा कर दिया जाएगा कि आप लोगों का result कब रिलीज होना है। और मैं आपको एक मज़े वाली बात बता दूं कि अगर आपको सच्ची जानकारी लेना है कि result कब जारी होगा, उसके लिए आप बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के ऑफिशियल पेज से, चाहे वो फेसबुक पेज से जुड़े या फिर आप ट्विटर पेज से जुड़े, लेकिन वहां पर जब आप जुड़ते हो तो आपको एक ऑफिशियल नोट जो है जानकारी या फिर अगर आप कहो बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन आपको वहां पर मिलती है। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप जो है आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक पर आप बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के ऑफिशियल पेज से जरूर जुड़े। इसके अलावा आप ट्विटर अगर यूज़ करते हैं, ट्विटर पर जो है उसका ऑफिशियल पेज है बिहार बोर्ड का अपना, वहाँ पर जुड़े। वहाँ पर आपको जो भी जानकारी मिलेगी बिल्कुल सही जानकारी मिलेगी। और मैं आपको बता दूं कि जब भी result रिलीज होगा तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन वहीं दी जाएगी, सबसे पहले लिंक वहीं पे आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल मैं बात करने वाला हूं इन 5 लिंक के बारे में। अगर result जारी हो जाता है तो आप चेक कैसे करोगे, तो चलिए देखते हैं कि आखिर वो 5 वेबसाइट कौन कौन सी है जिससे हम अपना result बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। ठीक है, और ये पांचों वेबसाइट बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट मैं आपको दे रहा हूँ। इन पांचों वेबसाइट की मदद से आप बहुत ही ईजिली तरीके से अपना result चेक कर पाओगे। इसमें आपको result चेक करने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। और result चेक किया अगर जाता है तो ज़्यादातर इन वेबसाइट का यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये ऑफिशियल वेबसाइट है, बिहार बोर्ड के द्वारा रिलीज़ किया गया।
ठीक है, सबसे पहली वेबसाइट है हमारे पास www.results.biharboardonline.com। ठीक है, ये हमारी पहली वेबसाइट है। जब आप इस वेबसाइट पर result चेक करोगे, और मैं आपको बता दूं कि ये पांचों वेबसाइट का लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जो हमारे वीडियो देख रहे हो उस वीडियो का एक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है वहाँ पर मैंने लिंक डाला हुआ है। आप वहाँ पर क्लिक करके एक नंबर वाले वेबसाइट पर जाना चाहते हो तो एक नंबर वाले वेबसाइट पर जा सकते हो, दूसरे पर जाना चाहते हो दूसरे पर जा सकते हो। यानी कहने का मतलब ये है कि इन पांचों वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे देंगे। ठीक है, उसके बाद या फिर अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर नहीं जान, डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको पता नहीं है कि आखिर ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्या होता है, तो आप सिंपली से ये चीज़ें लिख करके सर्च भी कर सकते हो www.results.biharboardonline.com। या फिर अगर आपको ये भी लिखने में प्रॉब्लम होती है तो आप हमें एक नंबर पे मैसेज कर सकते हो 9508805669 पर कॉल करके आप अपना जो है आप वहाँ पर अपना रोल नंबर या फिर रोल कोड लिख करके सेंड कर सकते हो। वहाँ से हम आपको result चेक करके बता सकते हैं। या फिर आप जो है सीधे वहाँ पर लिख सकते हो, आपको लिंक चाहिए तो वहाँ पर आप हाई लिखोगे तो आपको लिंक मिल जाएगा जिस दिन result रिलीज होगा। उसके बाद चलिए अब दूसरी वेबसाइट है हमारे पास biharboardonline.bihar.gov.in। ये हमारी दूसरी वेबसाइट है। जब आप इन दोनों वेबसाइट के माध्यम से result चेक करोगे तो यहाँ पर जो आप result चेक कर पाओगे, आपका पर्सनल डिटेल, आपके मार्कशीट, आपको कितने किन किन सब्जेक्ट पर कितने मार्क्स मिले हैं वो आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ कलरफुल के साथ यहाँ पर आपको कलर में दिखाया जाएगा। उसके बाद ये दूसरा नंबर वाला जो वेबसाइट है यहाँ पर आपको विदाउट कलर आपको दिखाया जाएगा। यहाँ पर कलर होगा, ब्लू कलर हो सकता है या फिर कलर चेंज भी हो सकता है। ठीक है, चेंज भी हो सकता है। उसके बाद तीसरा वेबसाइट है हमारे पास onlinebseb.in। ये तीनों वेबसाइट बिहार बोर्ड की खुद की ऑफिशियल वेबसाइट है। ये तीनों वेबसाइट जो है बिहार बोर्ड की खुद की ऑफिशियल वेबसाइट है। ठीक है, बिहार बोर्ड खुद ये रिलीज करती है और यहीं से result आप आसानी से चेक कर पाओगे। BSEB जो है ये लिंक जनरेट करती है। यहाँ से इन तीनों वेबसाइट के माध्यम से बहुत ही ईजीली तरीके से आप अपना result चेक कर पाओगे। अगर इस तरह इन तीनों वेबसाइट के माध्यम से result चेक करते हो तो वो होता है एक ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से result चेक करना। या फिर कोई थर्ड पार्टी ऐप्स भी है, थर्ड पार्टी वेबसाइट भी है, तो थर्ड पार्टी वेबसाइट में आ जाता है indiaresult.com। indiaresult.com के माध्यम से भी आप अपना result चेक कर पाओगे। लेकिन यहाँ पर आपको आपके सब्जेक्ट पर कितना नंबर लाए हैं वो आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर जब आप result चेक करोगे तो आपको सिर्फ यही बताया जाएगा कि आप किस डिवीजन से पास हुए हैं, आप फर्स्ट डिवीजन, सेकेंड डिवीजन या फिर थर्ड डिवीजन से पास हुए हैं, तो ओनली फॉर डिवीजन दिखाया जाएगा। उसके बाद पांचवी वेबसाइट है हमारे हिंदुस्तान टाइम्स या फिर हिंदुस्तान वेबसाइट। आप हिंदुस्तान के माध्यम से भी अपना result चेक कर पाओगे, ठीक है। तो बेस्ट ये तीन वेबसाइट है। और सरल सबसे अगर बात करूँ तो ये जो indiaresult.com है ना, ये बहुत ही सरल तरीका है। यहाँ सर आप बहुत ही जल्दी जल्दी बहुत सारे लोगों का आप result कम समय में चेक कर सकते हो। लेकिन आपको पूरा डिटेल चाहिए कि सब्जेक्ट पर आपने कितना नंबर लाया, उसके लिए इन तीनों वेबसाइट को आप चेक जरूर करें। यहीं से आपको वो सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा। result में कोई ज़्यादा चीज़ नहीं लगता, सिर्फ कुछ चीज़ें लगती है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो आपका जो है रोल नंबर, उसके बाद आपके स्कूल का रोल कोड, ठीक है, रोल कोड आप ले सकते हो यहाँ पे रोल कोड। उसके बाद एक होता है कैप्चर। कैप्चर में अब जैसे क्या दिया जाएगा, आपको दे दिया जाएगा कि 5 + 6 और उसी के सामने खाली वाला बॉक्स दे देगा। तो इन दोनों को जोड़ना है, अगर प्लस है तो प्लस करना है, माइनस है तो माइनस कर देना है। तो इन दोनों को जोड़ने के बाद जैसे कि 11 हुआ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक बटन होता है चेक करने का, जैसे उस पर क्लिक करोगे तो आपका result आपके सामने शो हो जाएगा, ठीक है। सो ये है प्रोसेस result को चेक करने का। I hope आपको समझ में आया होगा, क्लियर।